दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी के latest update के बारे में। पूरी अपडेट को जानने के पहले वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। वीडियो पसंद आए तभी लाइक करें, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं है तो वीडियो को डिसलाइक कर दें। लेकिन वीडियो को ओपन करने के बाद आपका कर्तव्य बनता है कि वीडियो को लाइक या डिसलाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपके लाइक और डिसलाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। मैं आपको ऑथेंटिक जानकारी देता हूँ। वीडियो बहुत पसंद आए तभी चैनल को सब्सक्राइब करें, अन्यथा चैनल को सब्सक्राइब ना करें। जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। आज मैं बात करूंगा उत्तर प्रदेश की विभिन्न भर्तियों के बारे में, उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती के बारे में, उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती के बारे में इत्यादि भर्तियों के बारे में जिक्र करूंगा। हर एक भर्ती के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। आज मैं आपको बताऊंगा साक्ष्य के साथ कि आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद क्या भर्तियां रुकती हैं या नहीं, primary shikshak bharti का क्या हाल होगा, क्या सुपर टेट की परीक्षा हो पाएगी या नहीं। तो वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। वैसे लेखपाल भर्ती के इंतजार में लाखों अभ्यर्थी बैठे हुए हैं, primary shikshak bharti के इंतजार में लाखों प्रशिक्षु बैठे हुए हैं। दरोगा भर्ती परीक्षा के आयोजन के संबंध में अभी तक आधिकारिक घोषणा बोर्ड की तरफ से नहीं की गई है। उसके इंतजार में चौदह पंद्रह लाख के करीब अभ्यर्थी बैठे हुए हैं। समाचार पत्रों में अलग-अलग आंकड़े दिए जाते हैं, कभी बारह लाख कुछ और कभी चौदह से पंद्रह लाख। तो सारी सच्चाई से आज मैं आपको अवगत कराऊंगा कि जो भर्ती आदर्श आचार संहिता से पहले आ चुकी है, भर्ती प्रक्रिया में है, क्या वह भर्ती कंप्लीट की जा सकती है, क्या उसकी परीक्षा हो सकती है, क्या आदर्श आचार संहिता में भर्ती का विज्ञापन जारी हो सकता है, क्यों नहीं जारी हो सकता है और क्यों परीक्षा नहीं हो सकती है और क्यों हो सकती है, कैसे हो सकती है, पूरी जानकारी इस video में आपको मिलेगी। लेकिन उससे पहले आज मैं एक महत्वपूर्ण खबर आपको बताना चाहता हूं। मुख्यमंत्री जी के स्टेटमेंट को लेकर। मुख्यमंत्री जी ने बेरोजगारी को लेकर एक स्टेटमेंट दिया है, इसका भी साक्ष्य दूंगा और आदर्श आचार संहिता को लेकर जो आपके मन में भ्रम है उसका भी साक्ष्य दूंगा। वीडियो को पूरा देखेंगे, पूरी जानकारी मिल जाएगी। इधर उधर आपको भटकना नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप लोग पचहत्तर चैनल से भटकते हैं। पचहत्तर चैनल के माध्यम से आपको जानकारी दी जाती है, आप भ्रमित रहते हैं। भ्रमित रहने की आवश्यकता नहीं है जब तक मैं हूँ। मैं हमेशा आपको सही जानकारी देता हूँ। जो जानकारी आज मैं आपको दे रहा हूँ, सात से आठ महीने पहले मेरे द्वारा कई बार आपको बताया गया है। सात से आठ महीने पहले मेरे द्वारा बताया गया है, आज तक बताता चला आ रहा हूँ कि आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद कोई भी भर्ती कंप्लीट नहीं हो पाएगी। अगर कोई भी भर्ती कंप्लीट हुई हो, आदर्श आचार संहिता में कोई भी प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की गई हो, तो उस भर्ती का नाम बताइए जिसमें आपको नियुक्ति पत्र मिला हो, भर्ती परीक्षा का आयोजन हुआ हो, जब चुनाव तिथि की घोषणा हो चुकी हो। मेरा कहने का तात्पर्य है कि आदर्श आचार संहिता लागू हो गई हो, उस पीरियड में आपको किसी भी अभ्यर्थी के बारे में जानकारी है, किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में जानकारी है जिसकी कोई प्रारंभिक परीक्षा हुई हो, जिसको नियुक्ति पत्र मिला हो, एक कैंडिडेट का नाम बता दीजिए।
सौ में एक फीसदी मामले ऐसे देखने को मिलते हैं जहां पर चुनाव आयोग के द्वारा परमिशन दिया जाता है। लेकिन उससे पहले बड़ी खबर देख लेते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, आर नाइन टीवी की खबर है और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ लखनऊ, सीएम योगी आदित्यनाथ बोले पहले प्रदेश में बेरोजगारी दर 17 से 18 फीसदी थी, आज उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी की दर पाँच फीसदी रह गई है। अब बेरोजगारी को कैसे कम किया गया, आंकड़े कैसे कम हुए, इसके बारे में आप लोग जान लीजिए। देखिए, जो बेरोजगारी की बात की जा रही है, वैसे बेरोजगारी उत्तर प्रदेश में चरम पर है। जो आंकड़े दिखाए जा रहे हैं ये फर्जी आंकड़े। फर्जी आंकड़े कैसे, मैं आपको बताना चाहता हूँ। मनरेगा में जवाब देकर, यानी कि एक करोड़ से अधिक मनरेगा में जवाब देकर यह बन, बताया जा रहा है कि हमने रोज़गार दे दिया है। और मनरेगा का रोज़गार नब्बे दिन का रोज़गार होता है, ना कि तीन सौ पैंसठ दिन का रोज़गार होता है। मौसम ख़राब है, खेतों में पानी लगा हुआ है, अभी फसल की कटाई नहीं हुई है, तब तक मनरेगा के मजदूर, मनरेगा में काम करने वाले लोग क्या खाएंगे क्या पिएंगे, सरकार इसके बारे में बताए। सरकार कहते हैं कि हमने पाँच किलो अनाज दे दिया, भैया पाँच किलो अनाज एक व्यक्ति एक महीना नहीं खा सकता है। ईमानदारी से बताइए, खा सकता है या नहीं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो बेरोजगारी के आंकड़े जो घटाए गए हैं, युवाओं को रोजगार दे के नहीं, मनरेगा में रोजगार दे के। और मनरेगा का रोजगार नब्बे दिन का होता है, तीन सौ पैंसठ दिन का नहीं होता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि मनरेगा के रोजगार से किसी भी व्यक्ति का जीवन यापन नहीं हो सकता है, ना अपने परिवार को खुशहाल रख सकता है, ना अपने बच्ची को अच्छी शिक्षा दे सकता है, ना ही वह अपने परिवार का भरण पोषण कर सकता है, नहीं कर सकता है नब्बे दिन के रोज़गार से। तो जो आंकड़ा आपको दिखाया जाता है, एक करोड़ इकसठ लाख रोज़गार, एक करोड़ अस्सी लाख रोज़गार, दो करोड़ रोज़गार, सब मनरेगा वाले हैं। सत्तर फीसदी मनरेगा में जवाब देकर आंकड़ा सत्रह से घटाकर पाँच फीसदी किया गया है। मैं इसे रोज़गार नहीं मानता हूं। अगर आप रोज़गार मानते हैं तो आपकी अलग बात है। और मैं अंधभक्तों से कहना चाहता हूं, साक्ष्य के साथ जानकारी दे रहा हूं, भैया हाथ जोड़कर आपसे निवेदन करता हूं कि कमेंट बॉक्स में भद्दे कमेंट मत करना। भद्दे कमेंट करोगे तो मैं समझ लूँगा आप अंधभक्त हो। वीडियो को देखो, अगर इस चैनल का वीडियो आपको पसंद नहीं आता है, अगर आपने इस चैनल को गलती से सब्सक्राइब कर लिया है तो अनसब्सक्राइब करके चले जाओ। लेकिन सच्चाई अगर सुनना है, सही जानकारी लेना तो इस चैनल से जुड़ो, अन्यथा बहुत सारे चैनल यूट्यूब पर लाखों चैनल बने हुए हैं, उससे आप जुड़ सकते हो और भक्ति में रस में डूब सकते हो। अब आइए जान लेते हैं उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती परीक्षा, उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती, साथ साथ primary shikshak bharti का आदर्श आचार संहिता में क्या हाल होगा। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह आज की खबर है और पटना की खबर है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ पटना, शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक। क्यों रोका गया? क्योंकि वहाँ पर पंचायत चुनाव है। उत्तर प्रदेश में क्या है? विधानसभा चुनाव। जब पंचायत चुनाव में नियुक्ति प्रक्रिया को रोका जा सकता है तो क्या विधानसभा चुनाव में नहीं रोका जा सकता है?
आप सोचिए, पंचायत चुनाव उतना बड़ा चुनाव नहीं है, लेकिन विधानसभा चुनाव बहुत बड़ा चुनाव है। और मैं आपसे बताना चाहता हूँ, जहाँ पर सरकार को लाभ दिखता नजर आएगा चुनाव आयोग को, चुनाव आयोग उस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने नहीं देगा आदर्श आचार संहिता में। अब आइए मैं आपको पूरी खबर से अवगत करा देता हूँ। पटना की खबर है, दैनिक भास्कर समाचार पत्र में यह खबर आया हुआ है। उन्नीस दस दो हज़ार इक्कीस की खबर है, यानी कि आज की खबर है। शिक्षक नियोजन के संबंध में जानकारी दी गई है। विभाग की अनुमति पर राज्य निर्वाचन आयोग की असहमति। पंचायत चुनाव खत्म होने तक शिक्षक बहाली पर लगी रोक। यहाँ पर देखिए बड़े बड़े हेडिंग में लिखा हुआ है, आप इसे पढ़ सकते हैं। राज्य निर्वाचन आयोग ने रोक के लिए आदर्श आचार संहिता लागू होने का हवाला दिया। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि माध्यमिक स्कूलों में तेरह हज़ार तीन सौ पच्चीस और उच्चतर माध्यमिक में उन्नीस हज़ार तीन सौ नवासी शिक्षक के हैं पद। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि हाईकोर्ट के आदेश के आधार पर शिक्षा विभाग ने सभी जिलों से छठे चरण के लिए 30 जून 2019 तक की रिक्ति की गणना की थी। माध्यमिक शिक्षकों की बहाली के लिए 2019 में ली गई थी ऑनलाइन एसटीईटी। यह भर्ती प्रक्रिया में थी। आखिरकार इसे क्यों रोका गया? यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि प्रारंभिक स्कूलों में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया भी होगी प्रभावित। तो जब भर्ती प्रक्रिया में है तो इसे क्यों रोका जा रहा है? जैसा कि आप लोग कमेंट बॉक्स में कहते हैं कि जिसका विज्ञापन जारी हो चुका है भर्ती प्रक्रिया में, वह भर्ती रुकेगी नहीं। तो आखिरकार बिहार में क्यों रोका जा रहा है? चुनाव आयोग परमिशन क्यों नहीं दे रहा है? सरकार परमिशन ले रही है, चुनाव आयोग परमिशन नहीं दे रहा, इसलिए नहीं दे रहा है क्योंकि सरकार को इसका लाभ हो जाएगा। और आदर्श आचार संहिता में सरकार अपने लाभ के लिए कोई काम नहीं कर सकती है। जो लाभ लेना था वो पहले ले ले। अब आदर्श आचार संहिता में आज दो महीने में आप कौन सा लाभ लेंगे? तो आदर्श आचार संहिता में सरकार को लाभ ना मिले, इसके कारण चुनाव आयोग के द्वारा परमिशन नहीं दिया गया। जबकि बिहार में बीजेपी गठबंधन की सरकार है, केंद्र में बीजेपी की सरकार है। लोग कहते हैं केंद्र में बीजेपी है, राज्य में बीजेपी है, तो अनुमति मिल जाएगी, दिक्कत नहीं होगी। परीक्षा सुपर टेट की जनवरी में लोग करवा रहे थे उत्तर प्रदेश में। तो मैं आपसे बताना चाहता हूँ, जैसा कि मेरे द्वारा आज से नहीं कई बार आपको जानकारी दी गई है और मैं जानकारी कलेक्ट करने के बाद देता हूँ। मेरा कर्तव्य बनता है कि आपको सही जानकारी दूँ। तो चाहे उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती हो, चाहे उत्तर प्रदेश primary shikshak bharti हो, चाहे उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती हो, अगर आदर्श आचार संहिता लागू हो गया और उससे पहले परीक्षा का आयोजन नहीं हुआ या विज्ञापन जारी नहीं हुआ, परीक्षा कंडक्ट नहीं हो पाई, तो आप मान कर चलिए सभी भर्तियां फंस जाएंगी। आदर्श आचार संहिता से पहले जो भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, ज्वाइनिंग मिल जाएगी, वही पूरी मानी जाएगी। जो अधूरी रहेगी वह चुनाव के बाद कंप्लीट होगी। कंप्लीट होगी या नहीं होगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। 2022 में कंप्लीट होगी या 2023 में कंप्लीट होगी, इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। तो जो भी जानकारी मेरे द्वारा बहुत पहले आपको दिया गया था कि यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से जितनी भी भर्तियों का विज्ञापन जारी किया गया है उसमें से दस फीसदी भर्ती पूरा कर दें, और जितनी भर्तियों का विज्ञापन जारी करने की बात पहले कही गई थी तैंतीस हज़ार पदों पर, उसमें से दस फीसदी भर्ती पूरी कर दें तो मैं अपने चैनल को बंद कर दूंगा। जो बातें मेरे द्वारा आठ महीने पहले कही गई थी आज सही साबित होती नज़र आ रही हैं। मैं आपको साक्ष्य दिखा रहा हूँ। अगर आपको अभी विश्वास नहीं है तो मैं आपको विश्वास नहीं दिला सकता। दरोगा भर्ती सितंबर अक्टूबर 2021 तक कंप्लीट होगी, उसके बाद ट्रेनिंग में जाएंगे। दरोगा भर्ती सितंबर अक्टूबर 2022 तक कंप्लीट होगी, उसके बाद ट्रेनिंग में जाएंगे। 2023 में आपको ज्वाइनिंग मिलेगी। लेखपाल भर्ती 2022 चुनाव के बाद कंप्लीट होने की संभावना है। primary shikshak bharti का विज्ञापन जारी हो जाएगा तो आवेदन प्रक्रिया केवल ली जाएगी, उसके बाद भर्ती लटक जाएगी। इसीलिए मेरे द्वारा आपसे बार बार बोला जा रहा था कि आप लोग पटल पर आइए, लेकिन लोग बिस्तर में बैठकर ट्विटर ट्विटर खेल रहे थे। तो अब बैठकर ट्विटर ट्विटर आप लोग खेलिए। मैंने आपको साक्ष्य दिखा दिया कि भर्ती प्रक्रिया जो चल रही वह पूरी हो सकती है आदर्श आचार संहिता में या नहीं, क्या उस पर चुनाव आयोग के द्वारा कोई रोक लगाया जाएगा या नहीं। तो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि प्रारंभिक स्कूलों में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया भी होगी प्रभावित। इसका मतलब है जो भर्ती प्रक्रियाएं चल रही हैं वह भी प्रभावित उत्तर प्रदेश में होंगी, इसमें दो राय नहीं है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और पर सेलेक्ट करें। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। वीडियो बहुत पसंद आए तभी चैनल को सब्सक्राइब करें, अन्यथा चैनल को सब्सक्राइब न करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।